मधिबर्देश के छतरपुर जिले के गौरी हार थानशेतर से एक मामला सामने आया है यहां दो भाहियों ने एक युवक पर जानलेवा हमला किया और उसका प्राइवेट पार्ट काट दिया दो पक्षों के बीच खेत में पशुओं को खुला छोड़ने पर विवाद चल रहा था इस विवाद के चलते एक युवक को दो भाहियों ने लाठी और डंडो से बेरहमी से पीटा लगतार पीटने के बाद दोनों ने एक धारदार हत्यार से युवक का प्राइवेट पार्ट भी काट दिया दोनों आरोपियों ने पीडित गौरफ को जखमी हालत में उसके घर के बाहर फेक कर फरार हो गए घरवालों के बाहर आकर देखने पर गौरफ को आननफानन मेर अस्पताल ले जाया गया वहाँ डॉक्टर ने उसे दूसरे अस्पताल रेफर कर दिया तो वहीं इस मामले की जानकारी मिलते ही पुलिस ने दौनों आरोपियों को गिरफतार कर लिया जो होँ पेडित पक्ष है उसका कुछ लोगों से गाउं के ही लोगों से विवाद चल रहा था और उसके जैनाइटल पार्ट पे टेक करके उसको वहां से अलग किया और टीटमेंट के लिए उसको पहले हॉस्पिटल ले गया फिर वहां से रेफर कर दिया अभी लखनों मे पिडित परिवार का कहना है कि पडोसी कमलेश और राजू सिंग के साथ पिछले पांच महिनों से पशुओं को खेत में घुसने को लेकर विवाद चल रहा था उनका और कमलेश का खेत अगल बगल में है दूसरे पक्ष के लोग उनके गाओं में आए दिन अपने पशुओं को खुला छोड़ देते हैं इसी वज़ा से कई बार जगड़ा भी हो चुका है तो वहीं इस मामले में पुलिस ने शिकायत दर्च कर ली है और जाच में जु चुकी है